Shivpuri जिले के कोलारस कस्बे में एक तेज रफ्तार बाइक ने स्कूटी में जोरदार टक्कर मार दी। इस घटना में स्कूटी सवार गंभीर रूप से घायल हुआ है। घायल को उपचार के लिए पहले जिला अस्पताल, फिर बाद में ग्वालियर रेफर कर दिया गया है। रफ्तार के कहर का सीसीटीवी वीडियो भी सामने आया है। जानकारी के मुताबिक घटना शनिवार शाम की बताई गई है, जहां कोलारस कस्बे के जगतपुर चौराहे पर धुलाई सेंटर के पास एक स्कूटी सवार अपनी साइड लेने के लिए सड़क क्रॉस कर रहा था। इसी दौरान सामने से आ रही तेज रफ्तार बाइक के चालक ने स्कूटी में सामने से जोरदार टक्कर मार दी थी। इस घटना में इंदिरा कॉलोनी के रहने वाला दिलीप दोहरे के सिर में गंभीर चोटें आई हैं। वहीं पूरन खेड़ी के रहने वाले दो बाइक सवारों को मामूली चोटें आई हैं। बाइक सवार राजेंद्र प्रजापति ने बताया है कि वह अपने एक साथी के साथ खाद के कट्टे को लेकर घर जा रहा था, जहां एकाएक स्कूटी के सामने आने से बाइक स्कूटी से टकरा गई। कोलारस पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी।